नमस्कार बच्चों, आज जो हम पाठ पढ़ेंगे, बल्कि ये पाठ नहीं है बल्कि हम एक कहानी है जिसका हम अध्ययन करेंगे और उस कहानी का नाम है BINA JAD KA PED। बिना जड़ का, जी हाँ, बिना जड़ का पेड़। आपने कोई भी पेड़ देखा होगा, कोई भी पेड़ जो होता है बगैर जड़ का तो होता नहीं, लेकिन यहाँ हम एक ऐसी कहानी पढ़ने वाले हैं जो कि बिना जड़ का पेड़ है, ठीक है ना, जिसमें कि बिना जड़ का पेड़ दिखाया गया है। तो चलिए हम देखते हैं कैसी वो, वो बिना जड़ का पेड़ है। राजा के दरबार में एक व्यापारी संदूक के साथ पहुंचा। उसने गर्व से कहा, महाराज, मैं व्यापारी हूँ और बिना बीज एवं पानी के पेड़ उगाता हूँ। आपके लिए मैं एक अद्भुत उपहार लाया हूँ, लेकिन आपके दरबार में एक से एक ज्ञानी ध्यानी है, इसलिए मुझे पहले मुझे कोई यह बताए कि इस संदूक में क्या है। अगर बता देगा तो आपके यहाँ चाकरी करने को तैयार हूँ। सभासद पंडितों, पुरोहितों और ज्योतिषियों की ओर देखने लगे, लेकिन उन लोगों ने सिर झुका लिए। जो सभासद जो थे वो अपने राज्य में जो पंडित रहते हैं और जो पुरोहित रहते हैं और ज्योतिषी रहते हैं, उनसे आशा करते हैं कि किसी भी चीज़ का हल यही निकाल लेंगे, लेकिन उन्होंने देखा कि उन लोगों ने भी सर झुका लिए हैं। फिर क्या हुआ, सभा में GONU JHA भी उपस्थित थे। उन्होंने उसकी चुनौती स्वीकार करना आवश्यक लगा, अन्यथा दरबार की जगहसाई होती। GONU JHA ने विश्वासपूर्वक कहा, मैं बता सकता हूँ कि संदूक में क्या है, लेकिन इसके लिए मुझे रात भर का समय चाहिए और व्यापारी को संदूक के साथ मेरे यहाँ ठहरना होगा। संदूक बदला ना जाए, इसकी निगरानी के लिए हम रात भर जगे रहेंगे और व्यापारी चाहे तो पहरेदार भी रखवा सकते हैं। सभी मान गए और व्यापारी GONU JHA के यहाँ चला गया। रात भर दोनों संदूक की रखवाली करते रहे। रात काटनी थी, इसलिए किस्सा कहानी भी चलती रही। बातचीत के क्रम में GONU JHA ने कहा, भाई कुछ दिन पूर्व मुझे एक व्यापारी मिला था।
उसने भी यही कहा था कि बिना बीज पानी के पेड़ उगाता हूँ। पेड़ों में भांति भांति के फूल खिलते हैं, वह भी रात में। क्या आप भी रात में पेड़ उगाकर भांति भांति के फूल खिला सकते हो सकते हैं? उसने अहंकार से कहा, क्यों नहीं, मेरे पेड़ रात में ही अच्छे लगते हैं और उनके रंग बिरंगे फूल देखते ही बनते हैं। यह सुनते ही GONU JHA की आंखों में चमक आ गई और वे निश्चिंत हो गए। दूसरे दिन दोनों दरबार में उपस्थित हुए। GONU JHA ने जब जेब से कुछ आतिशबाजी निकालकर छोड़ी। आतिशबाजी आप जानते ही होंगे, शादियों में जो पटाखे चलते हैं, जो आसमान में एक तारे तारे से दिख जाते हैं, आपको सितारा सा दिख जाता है, उसे आतिशबाजी कहते हैं। ठीक है, ये जो चित्र दिख रहा है आपको, ये जो चित्र दिख रहा है ये आतिशबाजी का ही है, इसको आतिशबाजी कहते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं हम आगे क्या होता है। सभासद झुंझला गए। महाराज की भी आंखें लाल पीली हो गईं और कहा, GONU JHA ये क्या है? बेवक्त की शहनाई बजा दी, सभा का सामान्य शिष्टाचार भी भूल गए। GONU JHA ने वातावरण को सहज करते हुए कहा, महाराज, सर्वप्रथम धृष्टता के लिए क्षमा चाहता हूँ, लेकिन यह मेरी मजबूरी थी। इसी में व्यापारी भाई के रहस्यमय प्रश्न का उत्तर छुपा है। इसमें ही बिना जड़ के भांति भांति के रंगों में फूल खिलते हैं। व्यापारी अवाक रह गया। अवाक का मतलब होता है बोलने के लिए कुछ न होना, बगैर बात का। उसने सहमते हुए कहा, महाराज, इन्होंने मेरे गूढ़ प्रश्न का उत्तर दे दिया। फिर उसने विस्मय पूर्वक GONU JHA से पूछा, आपने कैसे जाना कि इसमें आतिशबाजी ही है? GONU JHA ने सहजता से कहा, व्यापारी, जब आपने यह जब आपने यह कहा कि जब आपने यह कहा कि बिना बीज पानी के पेड़ उगते हैं और उनमें भांति भांति के फूल खिलते हैं, तब तक मुझे संदेह रहा, परंतु मेरे पूछने पर यह कहा कि रात ही में आपकी यह फसल अच्छी लगती है, तब जरा भी संशय नहीं रहा कि इसमें आतिशबाजी छोड़कर कुछ अन्य सामान नहीं होगा। हम्म। व्यापारी मायूस हो गया। राजा ने कहा, व्यापारी, आपको दुखी होने की जरा भी ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ रहने के लिए स्वतंत्र हैं, पर अपना कमाल रात में दिखाकर लोगों का मनोरंजन कीजिएगा। अगर प्रदर्शन प्रशंसनीय रहा तो पुरस्कार भी पाइएगा, पर अभी पुरस्कार के हकदार GONU JHA ही हैं। तो इस प्रकार से ये कहानी थी, एक पढ़ने के लिए आपके लिए पाठ था। इससे संबंधित आपके लिए कुछ प्रश्न हैं, वो प्रश्न हैं, अब इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए आप, ठीक है ना। राजा के दरबार में कौन आया? राजा के दरबार में कौन आया? आपको मालूम राजा के दरबार में कौन आया? इसके बाद है, दरबार में कौन उपस्थित था? दरबार में, दरबार में कौन उपस्थित था? ठीक। फिर है क्वेश्चन नंबर तीन, बातचीत के क्रम में GONU JHA ने व्यापारी से क्या कहा? बातचीत के क्रम में GONU JHA ने व्यापारी से क्या कहा? प्रश्न नंबर चार है, व्यापारी ने अहंकार में क्या कहा? और प्रश्न नंबर पाँच है, राजा के अनुसार पुरस्कार का हकदार कौन है? तो इन पांच प्रश्नों को आप अपनी रफ कॉपी या फेयर कॉपी में कर सकते हैं। चूँकि इस पार्ट में कोई प्रश्न नहीं है, ये आपके लिए एक्सरसाइज के लिए दे दिए गए हैं। आपको एक्सरसाइज में इन प्रश्नों को करना है और इस प्रकार से ये पार्ट आपका समाप्त हो जाता है। Thank you.